आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
यूक्रेन से युद्ध के बीच रूस को बड़ा झटका, ब्लैक सी में विस्फोट से रूसी युद्धपोत तबाह। आज बाबा साहब अम्बेडकर की 130वीं जयंती भाजपा सामाजिक समरसता दिवस के रूप में मनाएगी जयंती। आज पीएम मोदी करेंगे प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन, सुबह 11 बजे होगा कार्यक्रम। सीएनजी की कीमतों में फिर बढ़ोतरी, सीएनजी के दाम में 2.5 रुपए का इजाफा। रोमांचक मुकाबले में पंजाब किंग्स ने मारी बाजी, मुंबई इंडियंस को 12 रनों से दी मात। नमस्कार, मैं हूं त्रिशला यादव, स्वागत है आपका prime tv में। आइए रुख करते हैं इस वक्त की कुछ खास खबरों की ओर। खबर बलिया से है, जहां कुंवर सिंह चौराहे के पास स्थित एक निजी होटल में युवक की संदिग्ध परिस्थितियों में शव मिलने से हड़कंप मच गया है। बताया जा रहा है कि होटल कर्मियों द्वारा अंदर से बंद कमरे को देखकर पुलिस को सूचित किया गया। सूचना पर पहुंची पुलिस ने दरवाजा तोड़कर देखा तो युवक की लाश पड़ी थी। मृतक के कमरे से शराब की बोतल भी बरामद हुई है।
सूचना आई थी कि एक होटल में व्यक्ति मृत अवस्था में पड़ा मिला है, जिसके ऊपर मौके पर छानबीन की गई। लगभग उम्र 49-50 वर्ष है। प्रथम दृष्टया कोई उसके शव पर कोई भी चोट नहीं है। होटल कमरे से कुछ शराब की बोतल तथा दवाइयाँ भी मिली हैं। शव को सील करके मोर्चरी हाउस भिजवा दिया गया है तथा अग्रिम वैधानिक कार्रवाई अमल में लाई।
आम आदमी चंदौली के कार्यकर्ताओं ने बढ़ती महंगाई के विरोध में अनूठा प्रदर्शन किया। इस दौरान आप कार्यकर्ताओं ने डीडीयू नगर के सुभाष पार्क में महंगे हुए नींबू की माला, फूल, धूप चढ़ाकर, दीप दिखाकर पूजा करते हुए महंगाई के विरोध में प्रदर्शन किया। अपने हाथों में नींबू महंगा महंगा तेल, देखो भ्रष्टाचार का खेल, रसगुल्ला से महंगा नींबू, भ्रष्टाचार की आ रही स्लोगन लिखी तख्तियां आप कार्यकर्ता लिए हुए थे। इस दौरान आम आदमी पार्टी के नेता संतोष कुमार पाठक ने कहा कि चुनाव समाप्त होते ही पहले से परेशान की हुई महंगाई एक बार फिर बढ़ गई है।
बढ़ती महंगाई के चलते परेशान लोगों का जो दर्द है वो बयां किया गया। आप कार्यकर्ताओं का एक अनूठा प्रदर्शन देखने को मिला है। महंगाई के विरोध में आप कार्यकर्ताओं ने यह प्रदर्शन किया है। कई तरह के स्लोगन लिखकर तख्तियों पर लिए हुए थे आप कार्यकर्ता और इन्होंने प्रदर्शन व्याप्त किया है।
जय हिंद साथियों, हम आम आदमी पार्टी चंदौली के लोग हैं। हम लोग नींबू के दाम, जो गरीबों का अमृत है, इस गर्मी में हर मर्ज की दवा है, एक नींबू 20 रुपये में इस मुगल सराय जनपद चंदौली में मिल रहा है। हम सारे साथियों ने आज नींबू बाबा की पूजा की है और निवेदन किया है इस सरकार से कि जमाखोरी बंद कराए, जमाखोरी बंद करे और कम से कम नींबू तो सस्ता करे। पेट्रोल महंगा हो गया है, डीजल महंगा हो गया है, खाने पीने की सारी चीज़ें, सरसों का तेल, रिफाइंड सब महंगे हैं। क्या इस महंगाई में आम जनता जी।
पुलिस महानिरीक्षक लखनऊ परिक्षेत्र ने लखीमपुर खीरी का वार्षिक निरीक्षण किया। इस निरीक्षण के दौरान आईजी लक्ष्मी सिंह ने रिजर्व पुलिस लाइन पुलिस कार्यालय का भ्रमण किया। इसके बाद आईजी ने पुलिस लाइन सभागार में समस्त प्रभारी निरीक्षक, थानाध्यक्ष और शाखा प्रभारियों के साथ गोष्ठी की। इस गोष्ठी के दौरान जनपद में अपराध और अपराधियों के विरुद्ध चलाए जा रहे अभियान की समीक्षा की। और जनपद में वार्षिक निरीक्षण पर आईजी लक्ष्मी पहुंची हुई थी। गर्मी का मौसम आते ही आग की घटनाएं हर जगह से सामने आ रही हैं। बुधवार की रात एक ऐसी ही एक घटना लखनऊ के होटल सेवी ग्रैंड में भी हुई। शहर के इस होटल के बेसमेंट में भीषण आग लग गई, जिसकी जल्द ही दमकल विभाग को सूचना दी गई। सूचना मिलते ही दमकल विभाग की गाड़ियां मौके पर पहुंची और कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पा गए। सीएफओ ने कहा कि होटल के सभी कर्मचारी और मेहमानों को सुरक्षित बचा लिया गया है, किसी को हताहत होने की सूचना नहीं है। हालांकि अभी आग लगने के कारणों का कोई पता नहीं चला है। खबर रायबरेली से है, जहां सीओ सिटी वंदना सिंह के द्वारा कचहरी रोड पर स्थित जय गणेश आईएसएस एकेडमी प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी कर रहे बच्चों के साथ अपना एक्सपीरियंस साझा किया। उन्होंने बताया कि एक प्रतियोगी छात्र का किस तरह से तैयारी करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि प्रतियोगी परीक्षाओं को अपनी तैयारी पूरी लगन और निष्ठा के साथ करनी चाहिए।
अलीगढ़ में 21 चौराहों पर लाउडस्पीकर लगाकर हनुमान चालीसा बजाने को लेकर एबीवीपी के कार्यकर्ताओं ने एडीएम सिटी को ज्ञापन दिया। मस्जिदों में लाउडस्पीकर हटाए जाने की मांग करने के साथ ही एबीवीपी कार्यकर्ताओं ने मांग की थी कि अगर मस्जिदों से लाउडस्पीकर नहीं हटाए जाते हैं तो शहर के प्रमुख अलग अलग 21 चौराहे पर एबीवीपी के लोग लाउडस्पीकर लगाएंगे, जिससे हनुमान चालीसा को बजाया जाएगा। इसको लेकर कल एबीवीपी कार्यकर्ता ने मार्केट से निकलकर चंदा भी एकत्रित किया।
हमने अलीगढ़ के 21 चौराहों पर लाउडस्पीकर लगवाने की मांग की है। वहां पर हम हनुमान चालीसा एवं धार्मिक आयोजन पर होने वाले कार्यक्रमों के लिए उसमें यूज लेंगे। ऐसे 21 चौराहों की लिस्ट हमने एडीएम प्रशासन को दिया है और उसकी पहले भी हम लोग घोषणा कर चुके हैं कि हम लोग धार्मिक एवं हनुमान चालीसा चलाने के लिए 21 ऐसे चौराहों पर लाउडस्पीकर लगवाएंगे। उसमें जनता का सहयोग लिया जाएगा, उसमें चंदा इकट्ठा किया जाएगा, उसके माध्यम से ये सारे लगवाए जाएंगे। उसकी शुरुआत हम लोग कल से कर भी चुके हैं चंदा लेने की। अगर प्रशासन इसको अनुमति देता है तो ठीक है, अगर नहीं देता है तो उस स्थिति में अगले कदम के लिए भी हम तैयार रहेंगे। अगर प्रशासन को अनुमति नहीं देनी है तो ये भी देखना होगा कि कितने शहर में कितने ऐसे स्थान हैं जिन पर लाउड स्पीकर बजाकर ध्वनि प्रदूषण किया जा रहा है। अगर वो ध्वनि प्रदूषण हो रहा है तो उनको अनुमति है, तो हम लोगों को अनुमति क्यों नहीं है।
युवा हैं अलीगढ़ शहर के, उन लोगों ने एक ज्ञापन दिया है कि शहर के 21 चौराहों पर वो लाउड स्पीकर लगा करके और उस पर धार्मिक गीत और हनुमान चालीसा वगैरह बजाना चाहते हैं। उसके संबंध में एक ज्ञापन है। इसमें हम लोग उच्च अधिकारियों से बातचीत करेंगे और शासन को भी अवगत कराया जाएगा। फिर नियमानुसार जो भी इसमें समाधान होगा हम लोग कराएंगे।
मांग क्या की है सर?
लाउड स्पीकर लगाने और उस पर धार्मिक गीत बजाने के लिए हनुमान चालीसा और अदर चीज़ें।
कितने चौराहे बताए गए?
21 चौराहों का लिस्ट इन्होंने दिया है अभी तो हमारे पास।
तो अभी फिलहाल प्राइमा फेसी अभी नहीं लगा सकते ये।
अभी तो पहले दिन संज्ञान में आया, इसकी प्रक्रिया होगी, कहाँ से परमिशन होना है, किस तरह से होना है, वो हम लोग अब बात कर लेंगे डीएम।
उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले स्थित सोनहा थाना क्षेत्र के तुसायल गांव में एक युवक की उसकी प्रेमिका के घर वालों ने जमकर धुनाई कर दी। प्रेमी को पहले उन लोगों ने घर के खंभे में बांधा और फिर उसको जमकर पीटा। वहीं उसके घर वालों को जब पता चला कि प्रेमिका को खंभे में बांधकर पीटा जा रहा है तो वो उसको छुड़ाने पहुंचे। हालांकि युवती के घर वालों ने उनकी भी पिटाई कर दी, जिसमें 3 लोग घायल हो गए। सूचना पर पहुंची पुलिस ने घायल शख्स को अस्पताल पहुंचाया, जहां से उसकी हालत को गंभीर देखते हुए डॉक्टरों ने जिला अस्पताल रेफर कर दिया। वहीं पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर 3 को हिरासत में ले लिया है। मामले की पुलिस जांच कर रही है।
थाना सोना थाना अंतर्गत ग्राम तुसायल गांव में दो पक्षों में पुरानी रंजिश को लेकर के मारपीट की घटना हुई थी, जिसमें रवि सोनी और उसके परिजनों को चोट आई। इसमें रवि सोनी की तहरीर के आधार पर आज दिनांक 13/4 को मुकदमा अपराध संख्या 62/22 धारा 147, 148, 323, 54, 56, 308 और 392 IPC पंजीकृत किया गया है और इसमें नामजद अभियुक्तों की गिरफ्तारी का।
जहां एक तरफ योगी सरकार जनता की सुरक्षा के लाख दावे कर रही है, लेकिन देर रात पूर्व नगर मंत्री भाजयुमो शुभम शुक्ला पर 6 लोगों ने गोली चलाई और कार से टक्कर भी मारी, जिसके बाद शुभम शुक्ला ने कार को रोका और पुलिस को मामले की जानकारी दी, जिसके बाद आरोपियों ने कार के अंदर से पूर्व नगर मंत्री भाजयुमो पर गोली चलाई और मौके से फरार हो गए। बताया जा रहा है इस कांड में 6 लोग शामिल थे। पुणे के महाराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम में खेले गए आईपीएल 2022 के 23वें मुकाबले में पंजाब किंग्स ने मुंबई इंडियंस को 12 रनों से हरा दिया। इस सीजन में मुंबई की यह लगातार 5वीं हार है। वहीं पंजाब किंग्स की यह तीसरी जीत है। पंजाब किंग्स ने पहले खेलने के बाद 20 ओवर में 198 रन बनाए थे। इसके जवाब में मुंबई इंडियंस की टीम ने 186 रन ही बना सकी। पंजाब किंग्स के लिए ओडियन स्मिथ ने सबसे ज्यादा 4 विकेट चटकाए। गर्मी का मौसम आते ही आग की घटनाएं हर जगह हो रही हैं। बुधवार की रात को ऐसी एक घटना लखनऊ के होटल सेवी ग्रैंड में हुई। शहर के इस होटल के बेसमेंट में भीषण आग लग गई, जिसकी जल्द ही दमकल विभाग को सूचना दी गई। सूचना मिलते ही दमकल विभाग की गाड़ियां मौके पर पहुंची और कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया गया। सीएफओ ने कहा कि होटल के सभी कर्मचारियों और मेहमानों को सुरक्षित बचा लिया गया है। किसी के हताहत होने की सूचना फिलहाल नहीं है। हालांकि अभी आग लगने के कारणों का कोई पता नहीं चला है।
कुल 6 गाड़ियां हमने मौके पर भेजी थी। सारी गाड़ियों ने एक साथ मिलकर 3 से 4 जगहों से फायर फाइटिंग के कार्य स्टार्ट किया था। और जैसा कि आप सभी लोग देख रहे हैं कि कुल 1 घंटे का समय हुआ है और हमारा आग पर पूरी तरह से कंट्रोल कर लिया गया है। और अभी जो बाकी जो सर्चिंग का कार्य चल रहा है कि कहीं कुछ आग की कोई थोड़ी बहुत चीज़ें अगर बची रह गई हों तो उसे भी कंप्लीट कर लिया जाए या एक्सटिंग्विश।
होटल के द्वारा हमारे जो एम्प्लॉई हैं उनके फ़ोन पे फ़ोन मिलाया जा रहा था, लेकिन वो थोड़ा जो पड़ोसी हैं जिसके द्वारा हमको सूचना मिली उसके बाद में उनके द्वारा हमारे पास कॉल किया जा रहा था। वही मैं इनके एम्प्लॉयज़ को हम लोग अभी जानकारी प्राप्त कर रहे थे कि इन्होंने तत्काल हमको सूचना क्यों नहीं दी। इसके बारे में
क्या क्या इसमें बातें सामने आ रही हैं, क्या क्या इक्विपमेंट्स थे होटल में आग बुझाने के सर?
देखिए कि अभी बहुत अर्ली स्टेज है कुछ बता पाना कि क्या क्या चीज़ें इन्वॉल्व हुई हैं, क्योंकि जैसा कि आप देख रहे हैं बिजली है नहीं और अंधेरा हो गया है, बेसमेंट में आग लगी हुई है, तो थोड़ा सा लाइट वगैरह होगी, हम लोग कुछ प्रकाश का अरेंजमेंट, लाइट का अरेंजमेंट कर रहे हैं, उसको देखने के बाद ही पता चल पाएगा कि किन किन चीज़ों का नुकसान हुआ है।
इस वक्त की खास खबरों में इतना ही। देश दुनिया की और ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।